आपका News World India में आपके साथ मैं हूं Parul Tyagi. Good morning India में खबरों का रुख कर लेते हैं। भारत से इंटरनेशनल Flights का परिचालन 15 दिसंबर से फिर से शुरू होने जा रहा है। जी हां, गृह मंत्रालय, विदेश मंत्रालय और स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय के साथ विचार विमर्श करने के बाद सरकार ने ये निर्णय लिया है। आपको बता दें, नागर विमानन मंत्रालय ने शुक्रवार को इसकी जानकारी दी और पिछले साल कोरोना के चलते 23 मार्च को देश में नियमित अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों का परिचालन बंद कर दिया गया था। हालांकि उसके बाद समय-समय पर कई देशों के साथ एयर बबल फैक्ट किए गए और उनके बीच सीमित हवाई सेवा शुरू की गई। अभी भारत का करीब 28 देशों के साथ एयर बबल पैक्ट है। वहीं भारत ने 28 देशों के साथ एयर बबल पैक्ट भी किया है। इसमें आपको बता दें, अमेरिका, ब्रिटेन, संयुक्त अरब अमीरात और केन्या, भूटान, फ्रांस जैसे देश भी शामिल हैं, जहां से अंतर्राष्ट्रीय उड़ानों का परिचालन किया जा रहा है। इससे पहले स्वास्थ्य सचिव राजेश भूषण ने दक्षिण अफ्रीका में कोरोना के नए variant B point one point one five two nine को लेकर चिंता भी जताई है। हाल ही में आपको बता दें, वीजा प्रतिबंधों में दी गई राहत से के संदर्भ में उन्होंने राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को इस वेरिएंट की तेजी से फैलने की वजह से सचेत रहने को लेकर एक चिट्ठी भी भेजी थी। साथ ही आपको बता दें, दक्षिण अफ्रीका और हांगकांग में इस वेरिएंट के कंफर्म केसेस मिले हैं और ऐसे में एयर बबल पैक्ट के तहत दो देशों के बीच सिर्फ चुनिंदा एयरलाइंस के माध्यम से ही विशेष इंटरनेशनल Flights का संचालन भी किया जाता है। वहीं यात्रा करने के लिए कई बड़े प्रतिबंध भी होते हैं। हालांकि हाल में नगर विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा था कि सरकार इंटरनेशनल Flights के संचालन को सामान्य करना चाहती है, यानी कि अंतर्राष्ट्रीय उड़ान एक बार फिर से 15 दिसंबर से खुलने जा रही है। ये बड़ा फैसला भारत सरकार की तरफ से लिया गया है, लेकिन उसके बाद भी सतर्क रहने की हर किसी को जरूरत है, क्योंकि अफ्रीका में जो कोरोना का नया वेरिएंट मिला है वो और ज्यादा घातक साबित हो रहा है।